कुछ दिनों पहले एक ऐसी कहानी सामनी आई जिसकी बुनियाद शक की सुई पर गूम रही है गाड़ी में पती पतनी 2000 फूट की गहरी खाई में गिर गए और महिला दोस्त ने कूद कर अपनी जान बचा ले ये नाटकी घटना क्रम उस समय सामने आया जब जखमी महिला दुकानदार के पास पहुची और मदद मांगने के साथ हाथ पर जोडने लगी कहने लगी कि मेरे परिवार वालों को मत बताना बिना पूछे आई हूँ पुलिस के सामने भी यही बात कही गई लेकिन मामला कुछ गड़बर सा है रविवार की शाम महू मनलेश वर रोड पर जाम गेट पर पती पतनी की मौत सुर्खियों में है खरगोन के सुनिल गुजराती की पतनी प्रीती गुजराती और दुगुस्त दीपी का कुश्वा कार से गूमने जाम गेट आये थे शाम को यहां पहुचने के बाद और गिलेटरी के फारिंग रेंज के पास खतना के लाके में पहुच गए पचास कदम दूर पर खाई थी और पती पतनी बैट कर खाना खा रहे थे पती नशी की हालत में था और दीपी का पीछे बैठी हुई थी साथ बजे की दर्मियान अचाना कार चलने लगी और उसके गेट लॉक हो गए दीपी का तो कूद गई जब की पती पतनी 2000 फुट गहरी खाई में जा गिरे दीपी का ने जाम गेट के पास पहुच कर कनहिया लाल राठो की दुकान पर ज़ा कर बताया कि ये सारी घटना करम हो गया है उसके सर से खून भहरा था वो कहने लगी हमारी मदद करो कार खाई में गिर गई है पुलिस को बुला लो कनहिया की पतनी बोली कि पहले तो पुलिस को सूचना दी फिर कहा कि आपके परिवार वालों का नंबर बता दो ये सुनते ही लड़की के चहरे से हवाईया उड़ गई और वो महिला के पैरों में गिर पड़ी और कहने लगी कि मेरे घर वालों को मत बताना बिना पूछे यहां आई हूँ दुकानदार भी पतनी भी पुलिस अफसरों जैसा रौब जगाने लगी और सवालों की जड़े लगा दी पूछन लगी कि बिना बताए घर से कैसे आई हो तो तुम्हारा दोस्त कौन है उसने कहा कि सुनील से पहचान है फेसबुक पर दोस्ती हुई थी यहादसा है मेरी क गलती नहीं है दाए घंटे तक वो दुकान पर बैठी रही लेकिन परिवार वालों को घटना के बारे में जानकारी दिने से मना करती रही जब पुलिस महां पहुची तो यही कहानी दोराने लगी जिस पर पहले तो यकिन नहीं किया जा रहा था लेकिन बाद में अफसरों ने इसे हाथसा मान लिया जिस जगह कार खड़ी थी वहां आना जाना मना है लेकिन फिर भी तीन लोग चले गए पास में कुछ लड़के शराब पार्टी कर रहे थे जिन्हें पुलिस ने वहां से भगा दिया इस घटना के बाद डिप्टी रेंजर पावन जोशी भी वहां हो गए और हाथसे को लेकर काफी लापर वहां नजर आया पती पत्ती के लाश तो पुलिस ने बरामत कर ली लेकिन कार ख़ाई में ही है पास में ही दुकान लगाने वाले सुदामा नागौर ने बताया कि यूवक खुद ही मौत को नियोता देते हैं क्योंकि ख़ाई के पा पुलिस ने उन्हीं ही कचहरी में खड़ा कर दिया इसलिए दुकानदार मदद करने में डरने लगे है जाम गेट पर 15 से जादा चोटी बड़ी दुकान है जो बारिश के दिनों में यहां भीड रहती है महू से 27 किलोमीटर दूर खुब सुरत वादी में लड़के लड़क खुफिया रास्ते के लिए जाम गेट बनाया था जो नीचे से महिश्वर तक पहुचता है आजादी के बाद सडके बन गई हो परेटन के रूप में यह महशूर हो गया लेकिन अब यह हाथसों की जगह बन गया है और इस वजह से यह सुर्कियों में भी रहता है घटना मे जिस महिला के सिर पर चोट लगी थी रात में उसी के परिवार वालों के हवाले उसे कर दिया गया उसकी मा और पिता उसे लेने आये थे बयान में यह बात बताए गई कि वो प्रीती की दोस्त थी वो यहां घूमने आई थी फेस्बुक से दोस्ती किस के साथ हुई थी यह भी पता नहीं लगा है जो बयान दिये हैं उसमें हादसा लग रहा है कि सुनील नशे में था और गल्ती उसकी थी नशे में उसे ध्यान नहीं रहा उसने अपनी गाड़ी पर रीवर्स गयर लगाने की जगह गाड़ी को आगे बढ़ा दिया जिस खाई में गाड़ी गिरी ह उसे छोटी जाम घट कहते हैं या दुकाण लगाने वाले भी कभी-कभी कभी खाई के नजदिक नहीं पढ़्शते बहुंचते वो कहते हैं कि करीब जाओ तो चक्कर आजाते हैं लोगों को समझ्जाते भी हैं लेकिन सेलफी और अच्छी तस्वीर के जक्कर में वहाँ प अब्देटेट्स